Trick2Learn classes में आपका स्वागत है। आज हम अपना करंट अफेयर देखेंगे और आज का हमारा करंट अफेयर 20 से 25 मई 2023 का है। तो चलिए हम अपना करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ वीडियो आप अंत तक जरूर देखिए क्योंकि इसमें आपको हर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में दो नए जजों की नियुक्ति के बाद जजों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो यह हो गई है 34। अब चलिए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो देश के मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud जी ने जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और जस्टिस और वरिष्ठ अधिवक्ता KV Viswanathan को सुप्रीम कोर्ट के नए न्यायाधीश के रूप में पद की शपथ दिलाई है। चलिए थोड़ा हम सुप्रीम कोर्ट के बारे में हमारे संविधान में कहाँ और क्या प्रावधान है उसको देखते हैं। तो भारतीय संविधान में भाग 5 संघ एवं अध्याय 6 संघ न्यायपालिका के तहत सर्वोच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है। अब संविधान के भाग 5 में अनुच्छेद 124 से 147 तक सर्वोच्च न्यायालय के गठन, स्वतंत्रता, अधिकार क्षेत्र, शक्तियों एवं प्रक्रियाओं से संबंधित है। अगर आपसे पूछ ले कि ये कौन सा अनुच्छेद संविधान में कौन सा अनुच्छेद जो है वो सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है, तो अनुच्छेद 124 से 147 तक का जो अनुच्छेद है वो सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है। और भाग 5 में तथा अध्याय 6 में सर्वोच्च न्यायालय का वर्णन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया? तो यह फिजी देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। उन्हें उनके वैश्विक नेतृत्व के लिए उनके फिजिशियन समकक्ष सितवेनी राबुका द्वारा the companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया है। तो सर्वोच्च सम्मान जो है वो उसका नाम क्या है? The companion of the order of Fiji. ठीक है। और यह अवार्ड गैर फिजियन के लिए एक दुर्लभ सम्मान है, मतलब ये बहुत रेयरली किसी गैर फिजियन को दिया जाता है, मतलब जो फिजी में निवास नहीं करते उनको दिया जाता है। चलिए थोड़ा हम फिजी देश के बारे में जानें तो यहाँ की राजधानी सुवा है, यहाँ की मुद्रा फिजी डॉलर है और यहाँ की जो राजभाषाएं है वो अंग्रेजी, बाउ फिजियन और फिजी हिंदी है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पीएम मोदी ने जापान के किस शहर में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो यह है किया हिरोशिमा में। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार में भारत ने कौन सा बचाव अभियान चलाया है? तो ये बचाव जो अभियान है उसका नाम है ऑपरेशन करुणा। ऑपरेशन करुणा के तहत भारतीय नौसेना के 4 जहाज भेजे गए हैं। म्यांमार एक दक्षिण पूर्व एशियाई देश है जिसकी सीमा भारत, बांग्लादेश, चीन, लाओस और थाईलैंड से लगती है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
भारतीय क्रिकेट टीम ने नए किट स्पॉन्सर के रूप में किसके साथ सौदा किया है? यह सौदा किया है एडिडास के साथ। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के नए किट स्पॉन्सर के रूप में जर्मन स्पोर्ट्सवियर कंपनी एडिडास के साथ हाथ मिलाया है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है हर वर्ष 24 मई को। अब 24 मई इस को ये हर वर्ष भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस मनाया जाता है। अब इसके बारे में जानें तो राष्ट्रमंडल दिवस को पहले एम्पायर डे के रूप में जाना जाता था। और ये मनाया क्यों जाता है? तो यह दिन महारानी एलिजाबेथ की जयंती पर मनाया जाता है। अब सबसे बड़ी चीज़ होती है कि हर जो साल हो रहा है थीम क्या है, तो भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस 2023 का विषय इस बार रहा है एक अस्थायी और शांतिपूर्ण भविष्य का निर्माण। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? यह करेगा भारत। तो जो 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन होने वाला उसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? हमारा देश भारत। क्वाड देश के बारे में, क्वाड जो है उसके बारे में जाने तो क्वाड चार देशों भारत, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान का एक बहुपक्षीय समूह है, जिसका उद्देश्य मुक्त, खुले और समृद्ध इंडो पैसिफिक क्षेत्र को सुनिश्चित करना और समर्थन करना है। इस समूह का जो गठन किया गया था वो 2017 में इस समूह का गठन किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में पहली रैंक किसने हासिल की है? तो यह हासिल किया है चंडीगढ़ ने। अब जल शक्ति विभाग, जल संसाधन विभाग, नदी विभाग और गंगा संरक्षण मंत्रालय ने नगर निगम चंडीगढ़ को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय श्रेणी में प्रथम स्थान दिया है। पहला राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2018 में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। चलिए अपना आगे बढ़ते हैं हम। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया? तो यह मनाया गया 22 मई को। जैविक विविधता 2023 के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस की जो थीम है वह है समझौते से कार्रवाई तक, जैव विविधता का निर्माण। अब जैव विविधता होता क्या है? तो जैव विविधता में पौधों, जानवरों और सूक्ष्म जीवों के उल्लेखनीय वर्गीकरण के साथ साथ वे पारिस्थितिकी तंत्र भी शामिल होते हैं जिनमें वे रहते हैं। तो इन्हीं के लिए हम क्या करते हैं, हर वर्ष जैव विविधता दिवस मनाते हैं। और यह जैव विविधता दिवस केवल भारत में नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। और किस दिन मनाया जाता है? तो हर वर्ष 22 मई को मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ें। G7 शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो यह जापान के हिरोशिमा में हो रहा है। G7 का जो गठन था वो 1975 में 6 देशों के साथ, वो कौन कौन से हैं? France, Italy, Germany, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका है के साथ किया गया था। और कनाडा 1976 में इसमें शामिल हुआ था, जिससे ये 7 देशों की सदस्यता का विस्तार हुआ। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे कि G7 में कौन कौन से देश है, तो यहाँ पे आप इसे ध्यान दीजिए, क्योंकि अक्सर ऑप्शन में पूछता है कि इनमें से कौन सा ऐसा देश है जो G7 का मेंबर नहीं है। ठीक है, तो अगर हमें सातों देश के बारे में पता होगा तभी हम उस क्वेश्चन को सही कर सकते हैं, वरना हमारा वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े। भारत में शंघाई तीरंदाजी विश्व कप, भारत ने शंघाई में तीरंदाजी विश्व कप स्टेज 2 में कितने पदक जीते? तो ये इसने जीते कुल 4 पदक, जिसमें 3 स्वर्ण पदक है और 1 कांस्य पदक है। चलिए आगे बढ़े। भारतीय तैराकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में कौन चुना गया? तो यह चुने गए RN Jayaprakash जी। अब भारतीय तैराकी महासंघ SFI का जो फुल फॉर्म है स्विमिंग फेडरेशन ऑफ India है। चलिए आगे बढ़े। Guts amidst blood bath the Anshuman Gaekwad narrative पुस्तक की लेखक कौन है? तो यह है आदित्य भूषण जी। अब इसके बारे में जाने तो gut in the blood bath में अंशुमन गायकवाड़ की कहानी है, जिससे उन्होंने अपने साथियों, विरोधियों, प्रशासकों, चयनकर्ताओं, अंपायरों, दोस्तों और परिवार के सदस्यों द्वारा कई आकर्षक अंतर्दृष्टि के साथ बताया है। चलिए आगे बढ़े। संयुक्त राष्ट्र अनिवार्य सतत विकास SDG लक्ष्यों को पूरा करने की दिशा में प्रगति को ट्रैक करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? तो यह है भोपाल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवनिर्मित जनगणना भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? यह किया गया दिल्ली के लुटियंस जोन में। ठीक है, तो यह हमारा करंट अफेयर था। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ हमारे इंस्टा, फेसबुक और टेलीग्राम पेज से जुड़ने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर देखें। Thank you.